जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेर लाडलो लाडलो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चे घबराए हुए हैं ssc gd की मेरिट से, जिनका पेपर हो गया है और जिनका पेपर नहीं भी हुआ है, क्योंकि इस बार हर एक बच्चा जो भी आपने जितने भी जो देखे हैं इंटरव्यू, उन सभी में देखा होगा ज़्यादातर जो बच्चे हैं के आसपास बता रहे हैं या सेवेंटी प्लस यानी कि सत्तर इसके आसपास। आपने ऐसा कोई बच्चा नहीं सुना होगा कि जो ये बोलता है कि मैंने सौ में से सौ क्वेश्चन अटेंड किए हैं, या ऐसे तो बोलते हैं लेकिन उनको पता ही नहीं है कि रीजनिंग क्या है, मैथ क्या है, हैं? बोलते हैं रीजनिंग कितने क्वेश्चन आए, बोले चार क्वेश्चन आए थे रीजनिंग के, बाकी मैथ क्या है। अब उनको होश ही नहीं है कि रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन है। जीके का जीके बहुत बढ़िया हुई थी, अच्छा कितने क्वेश्चन आए, बारह क्वेश्चन आए थे जीके के पेपर में, उनको ये नहीं पता। तो वो जरूर बोलते हैं कि सौ में से सौ किए, लेकिन जो पढ़ने वाले बच्चे हैं ज़्यादातर आपने इंटरव्यू में जिन बच्चों को देखा है, जिनसे पूछा जाता है, तो वो मैक्सिमम स्कोर ही सत्तर के आसपास बता रहे हैं। आपने देखा होगा या तो सत्तर के माइनस और या सत्तर के प्लस। तो एक सवाल यहाँ पर ये उठता होगा आपके दिल में भी कि पिछली जो मेरिट गई थी वो मेरिट के आंकड़े तो बहुत बड़े बड़े हैं, तो फिर नंबर क्यों नहीं आ रहे? ये नंबर नहीं आने के पीछे रीज़न क्या है, नंबर क्यों नहीं आ रहे, क्या रीज़न है कि नंबर आ ही नहीं रहे, तो फिर इस बार मेरिट कितने पे जाएगी? देखो लाडलो, पिछली बार और इस बार में एक बहुत बड़ा फ़र्क है, वो क्या है, एक बटा चार की जो माइनस मार्किंग है ना, ये बहुत ही घातक चीज़ है, ये सीधा दिमाग पे वार करती है इंसान के। क्या है कि पिछली बार हर एक बच्चा जब पेपर देने बैठता था तो उसको ऐसा लगता था कि उसको सौ में से सौ अटेंड करना है, कुछ भी हो जाए सौ में से सौ अटेंड करना है। लेकिन इस बार जब बच्चा पेपर देने बैठता है तो उसका टारगेट ये रहना है कि मुझे सौ में से उतने क्वेश्चन अटेंड कर देना है जिनसे कि मेरा काम बन जाए। ठीक है, तो इस बार और पिछली बार में से ये अलग डिफरेंस है। कितना वो चाहता है कि जितने मेरे को आते हैं बस उतने अटेंड कर दूं, ना कि सौ के सौ अटेंड करूं। पिछली बार था कि सौ के सौ, अब मान लो कि उस बच्चे को पिछली बार ऐसा था कि सत्तर क्वेश्चन मान लो उसके सही थे और तीस में अगर उसने तुक्का मारा और दस नंबर बढ़ गए तो कितने हो गए भाई, अस्सी नंबर चले गए। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार पहली बात तो है कि अगर उसको सत्तर आते हैं तो वो तीस में तुक्का मारेगा ही नहीं जी। क्यों नहीं मारेगा? क्योंकि उसको पता बहुत तगड़ी माइनस मार्किंग है। तो वो अब क्या करेगा, चार पाँच में माइन करेगा और लगभग यही सत्तर के आसपास या तो दो नंबर प्लस हो जाएगा या दो नंबर माइनस हो जाएगा, बाकी यहीं पर घूमेगा, ज़्यादा आगे पीछे नहीं जा पाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है इस बार मेरिट में जो बच्चे ज़्यादातर क्वेश्चन अटेंड बता रहे। अब मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, मैंने खुद ने कई बच्चों से पूछी है, जो सेवेंटी फाइव बच्चे बता रहे हैं कि सर हम सेवेंटी फाइव क्वेश्चन अटेंड करके हैं, उनसे भी जब मैंने पूछा तो उनका भी मानना यह है कि सर सत्तर के आसपास सही है।
सत्तर के आसपास सही है, बाकी नहीं पता, दो चार तो गलत होंगे ही होंगे। तो मान के चलिए कि सत्तर के आसपास सही बता रहे ना कि हर एक बंदा, जो बच्चे कुछ ऐसे हैं शर्म के मारे ही ज़्यादा बता रहे हैं, ताकि वो ऐसा नहीं लगे उनके घर वालों की भाई उन्होंने पढ़ाई नहीं की है, या उनको ऐसा फील नहीं हो कि पढ़ाई नहीं की है, जबकि हकीकत नहीं बोल रहा है। कोई भी बच्चा माइक के सामने आके हकीकत नहीं बोल रहा है। हर एक बच्चा कम से कम दस प्लस बता रहा है। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि जितने भी बच्चे माइक के सामने आ रहे हैं वो कम से कम दस नंबर प्लस बता रहे हैं हर एक बच्चा, ये गारंटी मेरी। जब मैं वास्तविक रूप से अगर वहाँ पे जाके जब पूछा तो मैंने ये जाना कि जो भी बच्चा बता रहा है कि मैंने सर इतने क्वेश्चन अटेंड किए, इतने सही होंगे, तो सौ में से अगर ये मान के चलिए कि नाइन्टी परसेंट लोग, यानी नाइन्टी परसेंट बच्चे अपना जो मार्क बता रहे हैं उसमें से दस नंबर बिल्कुल फालतू के गप डाल रहे हैं जी, ठीक है, इधर का इधर रख रहे हैं पार्ट दस नंबर का। तो कहने का मतलब है कि जो स्कोर आप सुन रहे हैं माइक में या इंटरव्यू में वो वास्तविक स्कोर नहीं है। दूसरी चीज़ मैं आपको एक बात बता दूं कि सेफ स्कोर या कितना हो पाएगा इस बार साठ ही, जैसे मैंने आपको लिखा कि साठ प्लस स्कोर भी नहीं, तो मैं बताऊं अब तक जितने, एक चीज़ ध्यान रखना कि जो आपकी एक्यूरेसी रहेगी, ये नहीं एग्जाम में बैठनी, मान लो पिछली बार लगभग पचास लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे, ठीक है, उनमें से पचास लाख में से तीस लाख बच्चों ने पेपर दिया था पिछली बार, तो यही आंकड़ा इस बार रहेगा, यानी साठ परसेंट के आसपास आपकी उपस्थिति दर्ज की जाएगी, देख लेना साठ परसेंट के आसपास उपस्थिति दर्ज की जाएगी। और इन साठ परसेंट में उपस्थिति में मैं आपको बता दूं, ज़्यादातर लोग अभी तक जितने भी इंटरव्यू हुए हैं उनमें ज़्यादातर लोगों का जो आकलन जा रहा है ना, वो रियल आकलन साठ पैंसठ तक ही है। बहुत ही रेयर केस में ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने पैंसठ हिट किए या पैंसठ से ऊपर हिट किए हैं, ऐसे बहुत ही कम बच्चे हैं। बताने को तो ऐसा है कि माइक के सामने कोई भी ज़्यादा बताता है बड़ा चढ़ा के, क्योंकि उसको पता है कि कहीं ना कहीं ये वीडियो आएगा और ऐसा नहीं हो कि कौन, मुझे बताओ कि कौन बच्चा इतना ईमानदार है जो ये बता दे कि सौ पचास क्वेश्चन करके आया वो माइक में बोले मैंने पचास किया, एक भी इंटरव्यू में देखा किसी को? तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि सारे धुरंधर ही धुरंधर हो, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। लेकिन रियल ये है कि वो बताएगा कितना, सब पचास करके आएगा तो सत्तर बताएगा। अब आप ये सोच रहे हो कि फिर मेरे को भी सत्तर करके आना है, तो कहने का मतलब मेरा यह है कि आपने अगर कम भी किए हैं तो मैं आपको बताऊं कि अगर मान के चलिए कि साठ नंबर स्कोर भी बहुत सारे बच्चों के नहीं है, ध्यान रखना फिजिकल के लिए जो पहली कट ऑफ रहेगी उस कट ऑफ में, जो पहली कट ऑफ रहेगी उस कट ऑफ में लगभग दस गुना, दस गुना, दस गुना का मतलब कितना हो गया कि लगभग ढाई लाख बच्चों को पास किया जाएगा। कितने बच्चों को? ढाई लाख बच्चों को पास किया जाएगा।
हाँ जी, ढाई लाख बच्चों को पास किया जाएगा भाई, लगभग ढाई लाख बच्चों को पास किया जाएगा। तो इसकी जो कट ऑफ रहने वाली है, यानी जिन भी बच्चों ने साठ प्लस स्कोर किया है, चाहे वो अगर वो जनरल कैटेगरी से भी है और दूसरी कैटेगरी से, से नीचे भी किया है, तो मैं आपको बताऊं आपको रनिंग की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि जो हकीकत है ना वो बेटा माइक में जो आप इंटरव्यू में देख रहे हो वो हकीकत नहीं है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो सच्चाई से ये बोल देगा कि मेरे इतने नंबर कम है या मैं रियल में इतना किया। बात समझ में आई? तो अब मैं आपको बताऊं कि जिन भी बच्चों के हकीकत में पेपर की जो सच्चाई है वो ये है कि लाडलो बहुत सारे, क्योंकि माइनस मार्किंग है ना, अब ये मान के चलिए कि पिछली बार जिस बच्चे ने पेपर में जो सत्तर नंबर लेके आया ना, इस बार मेरी गारंटी है, गारंटी क्या है कि जो पिछली बार जिस बच्चे ने अगर पेपर में सत्तर नंबर लाया, अगर उसी लेवल का बच्चा आज के पेपर में यानी इस बार के पेपर में बैठे तो वो साठ नंबर ही ला पाएगा। क्यों? क्योंकि सत्तर नंबर में से उसके कम से कम दस नंबर ऐसे होंगे जो सिर्फ तुक्के के कारण आए हैं, माइनस मार्किंग थी नहीं तो तुक्के के कारण दस नंबर आए। दूसरी बात, निर्भय, यानी किसी भी प्रकार का भय नहीं कि क्वेश्चन गलत हुआ सही, उसके कारण भी दो चार क्वेश्चन सही होते हैं, ठीक है, जब इतनों में सट्टे मारेगा। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, इस बार एक तो मन में भय डर है कि कहीं ऐसा नहीं हो कि एक बटा चार की माइनस मार्किंग का सामना करना पड़ जाए और नंबर माइनस हो जाए। तो जो बच्चा ये मान के चलिए कि दो हज़ार अठारह वाली वैकेंसी में सत्तर नंबर लेके आया था, वो बच्चा आज की इस वैकेंसी में साठ नंबर ही ला पाएगा, ठीक है, क्योंकि टाइमिंग दोनों की सेम है। उस समय भी नब्बे मिनट मिलते थे और इस समय भी नब्बे मिनट मिल रहे हैं, नब्बे मिनट में फ़र्क नहीं है, मिनट वही है, नब्बे मिनट नब्बे मिनट। लेकिन जो मुख्य चीज़ है वो है एक बटा चार की माइनस मार्किंग। देखिए मानसिक दबाव बनाती है माइनस मार्किंग इंसान पर, क्या है सोचना पड़ता है उसको, मैं करूँगा नहीं, करूँ या नहीं, करूँ या नहीं, इसमें उसका समय पिट जाता है। ये मान के चलिए कि एक क्वेश्चन में अगर वो दस सेकंड एक्स्ट्रा सोचता है, दस सेकंड <coughs> एक्स्ट्रा सोचता है, तो तीस क्वेश्चन के लिए अगर मान के चलिए उसको तीस क्वेश्चन में सोचना पड़े तो कितना सेकंड हो गया, तीन सौ सेकंड। और तीन सौ सेकंड का कितना मिनट हो गया, लगभग पाँच मिनट वो माइनस में चला जाएगा बिकॉज ऑफ माइनस मार्किंग। तो कहने का मतलब उसका जो पेपर है नब्बे मिनट का, वो पिचासी मिनट का ही रहेगा। बात समझ में आई? तो जिसके साठ प्लस स्कोर भी है उनको घबराने की जरूरत नहीं है लाडू। पहली कट ऑफ में आपको आराम से रनिंग के लिए बुलाया जाएगा, आगे की जो कट ऑफ बनेगी उसका भी कुछ क्लियर नहीं है लाडलो, ठीक है। जय हिंद, जय भारत मेरे लाडलो।